वन्दे मातरम्, वन्दे मातरम्।
नमस्कार साथियों, मैं हूं AK SINGH, आपका स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel ANJNA CLASSES में। दोस्तों आज हम जानेंगे दलाई लामा के बारे में। सबसे पहले दोस्तों आप इस चीज़ से कंफ्यूजन में मत रहिए कि दलाई लामा किसी व्यक्ति का नाम है। पहला चीज़ इस टॉपिक के समझने से पहले ये ध्यान से हटा देना है कि दलाई लामा किसी व्यक्ति का नाम है, बल्कि दलाई लामा एक पद है, पोस्ट है। तो चलिए दोस्तों, क्या है दलाई लामा और क्या है दलाई लामा का इतिहास, इसके बारे में समझते हैं। शुरुआत करते हैं दोस्तों। दलाई लामा एक मंगोल भाषा का शब्द है। दलाई लामा मंगोल भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है ज्ञान का समुद्र। तो बौद्ध धर्म में एक चीज़ आप लोग देखे होंगे कि बौद्ध धर्म में हर एक घटना का अलग-अलग नाम दिया जाता है। जैसे जनरली क्या होता है कि एक साधारण व्यक्ति, एक साधारण मनुष्य मरता है तो उसको जनरली आप कहते हैं कि ये मर गया है। लेकिन बौद्ध धर्म में अगर कोई व्यक्ति मर जाता है, मृत्यु हो जाता है, तो उस घटना को हम निर्वाण कहते हैं। और जो खास व्यक्ति मरे थे, जैसे महात्मा बुद्ध का अगर खुद मृत्यु हुआ था तो उस घटना को महापरिनिर्वाण कहा गया था। तो निर्वाण किसको, बौद्ध धर्म में निर्वाण की घटना को कहा जाता है कि जो व्यक्ति मर गया है। इस निर्वाण का अर्थ होता है कि यह जन्म और मृत्यु से छुटकारा पा गया, यानी कि इसका अर्थ यह है कि व्यक्ति दोबारा जन्म नहीं होगा, यानी कि पुनर्जन्म उसका नहीं होगा। लेकिन जैसे जैसे प्रत्येक धर्म में क्या होती है कि धीरे धीरे जैसे समय के साथ साथ कुछ ना कुछ चेंजिंग आता है, तो ठीक उसी तरह बौद्ध धर्म में ब-, बहुत वर्षों बाद बहुत सारे चेंजिंग आए। और चेंजिंग आने के बाद आप लोग जानते होंगे कि बौद्ध धर्म में अनेक शाखाओं में बट गया था, जैसे हीनयान, महायान, वज्रयान, तमाम सारी शाखाओं में बट गया था। कुल मिला के हम देखेंगे तो बौद्ध धर्म में दो विचारधाराओं में बट गया। एक ऐसा विचारधारा था जो कि मूल विचारधारा थे, यानी कि जो पहले के बौद्ध धर्म थे जो निर्वाण को मानते थे, और बाद की जो कि विचारधारे वाले, जो कि चेंजिंग वाले लोग थे, वो नए विचार को मानते थे। तो दोनों में बेसिक अंतर ये था कि जो है कि उनका कहना अर्थ था कि वो लोग निर्वाण को मानते थे, यानी कि जो व्यक्ति मर गए, जिस व्यक्ति का मृत्यु हो गया, वो दोबारा पु-, उसका पुनर्जन्म नहीं होगा, अर्थात उसका जीवन और मृत्यु से क्या हो गया, छुटकारा। लेकिन जो चेंजिंग वाले लोग थे तो उनका मानना था कि ये निर्वाण का भ-, महत्व नहीं दिए। इनका कहना था कि कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जिनका दोबारा जन्म होता है, और जिनका दोबारा जन्म होगा दोस्तों तो उस घटना को कहेंगे कि इसमें निर्वाण की प्राप्ति हुई नहीं हुई। तो जो दोबारा व्यक्ति, सब व्यक्ति का जन्म नहीं होता था, कुछ ऐसे खास लोग ही होते थे जिनका जन्म दोबारा इस धरती पे, इस पृथ्वी पर होता था, और उसी खास लोग को ही हम लोग ये मतलब जो बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो कि चेंजिंग ग्रुप वाले थे उसको गुरु परंपरा बोले। अर्थात जो बौद्ध धर्म में वैसी विचारधारा वाले लोग जो चेंजिंग रूप में थे वो गुरु परंपरा को अपनाए। यानी गुरु परंपरा कहने का अर्थ है कि कुछ व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति विशेष लोग थे जो दोबारा इस धरती पे जन्म लेते हैं और उस धर्म का सर्वोच्च गुरु बनते हैं, अर्थात उसको ही हम गुरु परंपरा कहते हैं। और गुरु परंपरा में लोगों का क्या होता है, दोबारा जन्म होता है। अर्थात इसमें यानी जो चेंजिंग हो गया था, जिसमें सब सर्वोच्च गुरु होता था, उस गुरु को ही दोस्तों दलाई लामा कहते हैं। तो यहाँ तक उम्मीद करते हैं कि आप लोग समझ गए होंगे कि दलाई लामा क्या हुआ, कि दलाई लामा बौद्ध धर्म में वैसे विचारधारा वाले लोग जो नया चेंजिंग हो गया था और उनके जो अपना सर्वोच्च गुरु, जिनको वो लोग अपना सर्वोच्च गुरु का दर्जा दिए, उन्हीं को दलाई लामा कहा गया। अर्थात दलाई लामा का अर्थ होता है ज्ञान का समंदर। तो आज हम इसी दलाई लामा के बारे में समझेंगे। शुरुआत करते हैं कि ये घटना दोस्तों वर्तमान के चीन के एक प्रांत तिब्बत में क्या हुआ था कि सातवीं, थोड़ा ब्रीफ हिस्ट्री जान लेंगे कि सातवीं सदी में उस समय ये मतलब एक पहाड़ी, आज भी तिब्बत क्या है, एक पहाड़ी इलाका है, बर्फीली इलाका है। उस समय यहाँ पे लोगों की संख्या बहुत कम थी। जैसे जैसे ग्यारहवीं सदी आता है तो कुछ बौद्ध धर्म के लोग अपना प्रचार, अपने धर्म के प्रचार प्रसार करने के लिए तिब्बत को जाते हैं। जब तिब्बत में जाते हैं तो ग्यारहवीं सदी तक आते आते इस जगह पे, इस क्षेत्र में बौद्ध धर्म से रिलेटेड लोगों की संख्या में क्या होती है, बढ़ोतरी होती है। धीरे धीरे समय बीतता है और समय आ जाता है लगभग तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी में एक जो लोग यहाँ तिब्बत में बौद्ध धर्म को अपना लिए थे, यानी बौद्ध धर्म के लोग यहाँ ज़्यादा हो गए थे, तो बौद्ध धर्म के जो लोग तिब्बत में थे तेरहवीं से चौदहवीं शताब्दी में ये लोग गुरु परंपरा की शुरुआत किया किए थे, जिस गुरु की चर्चा हम पहले कर दिए हैं, और उस गुरु परंपरा को ही दलाई लामा कहते हैं। फलस्वरूप प्रथम दलाई लामा दोस्तों, जो कि स्क्रीन के ऊपर आप लोग को दिख रहा होगा, पेमा डोंजे, अर्थात इनका कार्यकाल तेरह सौ इक्यानवे से चौदह सौ चौहत्तर तक हुआ था। तो इस तरह आप लोग समझ गए होंगे कि जो इनका कुछ अलग मूल नाम होता है, और जब ये दलाई लामा यानी कि बौद्ध धर्म में सर्वोच्च गुरु का पद प्राप्त कर लेते हैं, उस गुरु को ही हम लोग दलाई लामा कहते हैं। तो अभी तक दोस्तों चौदह दलाई लामा आ चुके हैं, यानी अभी तक कितने दलाई लामा बन गए हैं, चौदह। तो प्रथम दलाई लामा जो दोस्तों थे उनका नाम था पेमा डोंजे। अब बात करते हैं चौदहवें, अभी चौदहवें दलाई लामा के बारे में समझेंगे। तो इस तरह से टोटल चल दलाई लामा का नाम आप लोग को जानने की उतना ज़रूरत है नहीं। फिलहाल आप लोग ये जानिए कि अभी तक कितना दलाई लामा हो गए हैं, चौदह। एक फैक्ट यहाँ आपको क्या ध्यान रखना है कि मान के चलिए अगर हम ही कल के डेट में दलाई लामा होते हैं तो अभी तो मेरा नाम दूसरा है, लेकिन जैसे ही आप दलाई लामा बनिएगा, दलाई लामा के पोस्ट पे जाइएगा तो आपको मोनार्की में एक अलग नाम दिया जाता है। और पूरा फलस्वरूप संभवतः ये देखा गया है कि जितने भी दलाई लामा आए हैं उनके अंत में उनका टाइटल ग्यात्सो लगाया जाता है। तो वर्तमान में जो दलाई लामा हैं उनका नाम है तेंजिन ग्यात्सो। जो पिक्चर आपके ऊपर दिख रहा होगा इनका नाम क्या है दोस्तों, तेंजिन ग्यात्सो। अब इनके बारे में जानने से पहले थोड़ा सा आप हिस्ट्री समझ लिए। देखिए क्या हुआ दोस्तों, एक चीज आपको समझना ये है कि ये चौदह दलाई लामा हुए हैं, तो सवाल ये भी आ सकता है कि दलाई लामा की नियुक्ति भी कैसे होती होगी। सवाल ये भी आता है कि चौदह दलाई लामा हुआ तो क्या दलाई लामा का नियुक्ति करने के लिए चुनाव होता है, इलेक्शन होता है? तो जवाब है दोस्तों नहीं। दलाई लामा की नियुक्ति के लिए क्या प्रक्रिया है, मान के चलिए कि अगर कोई जो अभी लेटेस्ट में दलाई लामा है, अभी वर्तमान में तेंजिन ग्यात्सो दलाई लामा है, ये जब अपने आखिरी चरण पे होंगे, अर्थात ये मरने वाले होंगे, ये निर्वाण प्राप्त करने वाले होंगे, तो उनसे पहले कुछ ना कुछ ये सिंबल देते हैं, कुछ ना कुछ ऐसा बताते हैं, समझाते हैं, इशारे और इशारे में समझाते हैं कि इनका क्या होगा, जन्म होगा, इनका क्या होगा, जब मरने के बाद क्या होगा, पुनर्जन्म होगा, दोबारा जन्म होगा। और कुछ ना कुछ इशारों में समझाते होंगे कि अपने ही क्षेत्र में कहीं ना कहीं इनके जन्म के माने इनका जब दोबारा जन्म होगा तो कहीं ना कहीं दूसरा बच्चा जन्म लेगा और उसका जो होता है वही बाद में आके क्या होता है, दलाई लामा बनते हैं। तो इनका चयन कैसे होता है वो समझिए। देखिए बौद्ध धर्म में बहुत सारे लामा जो सबसे ऊपर हो गए उनका उनको क्या अलग नाम दिया गया, दलाई लामा। उनके नीचे एक दूसरा पोस्ट होता है उसका नाम है पंचेत लामा। देखिए पंचेत लामा क्या है दोस्तों कि ये नए दलाई लामा की खोज करते हैं। नए दलाई लामा की खोज कैसे करते हैं कि जैसे पुराने दलाई लामा जब अपने आखिरी स्टेज पे होते हैं, आखिरी चरण पे होते हैं, तो वो कुछ ना कुछ इशारा कर देते हैं कि अगला दलाई लामा कहाँ से होगा। तो वो संभावित जितने भी क्षेत्र में है दोस्तों वहाँ पे नए दलाई लामा की खोज में चले जाते हैं और उनको जैसे जैसे अगर थोड़ा भी उनको अगर शक होता है, देखते हैं, परीक्षा करते हैं, जाँचते हैं, विभिन्न प्रक्रिया उनको द्वारा है। अगर मान के चलिए कोई बच्चा है, कुछ भी है, तो उससे क्या होता है कि उनके पूर्व जन्म की, मान के चलिए अगर कोई बच्चा है, वो बच्चा को अगर पता चला वो पंचेत लामा को कि ये अगला दलाई लामा हो सकता है, तो उससे परीक्षा हो जाता है, तमाम सारी क्वेश्चन पूछाया जाता है पूर्व जन्म से, यानी कि उनके जन्म से पहले की कुछ ऐसे ऐसे तस्वीर दिखाया जाता है, चीज़ दिखाया जाता है, ताकि वो बच्चा क्या हो, पहचान लिया जाए। जब बच्चा वो पहचान लेता है तो संभवतः ये हो जाता है, सत्यापित हो जाता है कि यही क्या है, अगला दलाई लामा हो है, जो पूर्व की दलाई लामा थे जिनकी मृत्यु हो गई थी, उनका ही ये क्या हो गया है, दोबारा जन्म हो गया है। तो यही घटना जो अंतिम दलाई लामा थे उनका नाम था तेंजिन ग्यात्सो। तो अब हम तेंजिन ग्यात्सो की घटना के इनके इतिहास को थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, ये जो तेंजिन ग्यात्सो थे इनका मूल नाम दोस्तों लामो थोंडप था। इनका मूल नाम क्या था? लानो थोंडप था। थोड़ा नाम प्रोनाउंसिएशन में थोड़ा ऊंच नीच हो सकता है क्योंकि ये तिब्बती भाषा का एक शब्द है। देखिए क्या हुआ कि ये जो दलाई लामा थे इनका जन्म 6 जुलाई 1935 ईस्वी को ताकसेर नामक जगह पे, यानी ताकसेर नामक एक गांव में हुआ था, तिब्बत में ही, वर्तमान के तिब्बत में ही, 1935 ईस्वी में। बात क्या हुआ कि उस वक्त 1935 से लेकर 1950 ईस्वी तक क्या था कि तिब्बत आज के डेट में जैसे चीन उस पर कब्जा किया हुआ है, उस समय एक स्वतंत्र देश हुआ करता था। उस वक्त चीन में गृह युद्ध हो रहा था। गृह युद्ध हो रहा था कम्युनिस्ट वर्सेज नेशनलिस्ट। कम्युनिस्ट का नेता कौन थे? माओ जेडोंग। और नेशनलिस्ट का नेता कौन थे? चांग काई शेक। सम पूरा फलस्वरूप 1950 ईस्वी तक दोनों गृह युद्ध में जीत होती है माओ जेडोंग की। जब माओ जेडोंग की जीत होती है तो ये कम्युनिस्ट विचारधारा की होती है, और कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग जगह जगह क्या करते हैं, सबको अपने में हमेशा हड़पने की कोशिश करता है। उसके बाद जब तिब्बत स्वतंत्र राज्य हुआ करता था तो माओ जेडोंग जब जीत जाते हैं वहाँ गृह युद्ध में, तो वो हमला कर देते हैं तिब्बत पे, यानी कि तिब्बत को अपने में मिलाने के काम करते हैं। लेकिन क्या हुआ था कि उस वक्त हम इससे पहले आप घटना देखिएगा तो जब दो साल के ये थे तेंजिंग ग्यात्सो, जो कि वर्तमान की कौन है, दलाई लामा, वर्तमान के जो कि चौदहवें दलाई लामा है, ये दो वर्ष में इस इनका पहचान कर लिया गया था कि ये भविष्य में क्या होंगे, दलाई लामा। उसके बाद 1950 ईस्वी में इनको दलाई लामा के पोस्ट पर नियुक्त कर दिया जाता है, जब ये 15 वर्ष के थे। उस वक्त जब उसके बाद क्या हुआ, माओ जेडोंग इस तिब्बत पे क्या कर दिया, आक्रमण कर दिया। फलस्वरूप आक्रमण के बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी की घटना है कि उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में इनको क्या हो करना पड़ता है कि चीन से युद्ध के लिए अपना मतलब अपने हार देखते हुए ये क्या करते हैं कि ये भारत सरकार से गुहार लगाते हैं कि हमको क्या करिए, शरण दीजिए। उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन होते हैं, जवाहरलाल नेहरू। तो जवाहरलाल नेहरू उस समय भारत के प्रधानमंत्री होते हैं। उसके बाद इनको यानी कि तेंजिंग ग्यात्सो थे, यानी कि वर्तमान के चौदहवें दलाई लामा, उनको अपना देश छोड़कर भारत आना पड़ा और शरण लेने के लिए। और भारत के हिमाचल प्रदेश में एक जगह धर्मशाला है, वही धर्मशाला में आके क्या करते हैं, अपना शरण लेते हैं। और वर्तमान की जो सरकार है, वर्तमान की तिब्बत की जो सरकार है, वो अपना भारत से ही रह के वो क्या कर रहे हैं, चला रहे हैं। तो इस तरह से दलाई लामा जो है वो तिब्बत के होते हुए अभी कहाँ शरण ले लिए हुए हैं, तो धर्मशाला में। और धर्मशाला कहाँ है, भारत में। फलस्वरूप एक घटना आप लोग इससे जानते होंगे कि पहले भारत और चीन का रिश्ता अच्छा था, लेकिन कहीं ना कहीं आपको पता होगा कि उन्नीस ईस्वी में जो भारत और चीन के बीच जो युद्ध हुआ था उसका कहीं ना कहीं एक कारण ये भी हो सकता है कि दलाई लामा को भारत में क्या दिया गया, शरण दिया गया। उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में जब दलाई लामा भारत आए थे तो जवाहरलाल नेहरू क्या किए, अपना देश में उनको शरण दे दिए। तो इनका घटना, इसका घटना ये भी हो सकता है कि चीन इस बात से क्षुब्ध होकर भी भारत पे क्या किया होगा, आक्रमण, क्योंकि भारत और चीन के बीच एक पंचशील समझौता हो चुका था। उस पंचशील समझौता में ये हुआ था कि दोनों के अंदरूनी मैटर पे एक कोई एक दूसरे में हस्तक्षेप नहीं करेगा, लेकिन चीन इस तिब्बत के मामले को अपना अंदरूनी कारण यानी अंदरूनी मसला समझता है, इसलिए चीन ने उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में भारत पे क्या किया था, हमला किया था और जम्मू कश्मीर के अक्साई क्षेत्र, चीन वाले क्षेत्र को क्या कर लिया, अपने कब्जा में ले लिया। एक फैक्ट अंतिम में ये भी है कि ये जो दलाई लामा वर्तमान में चौदहवें दलाई लामा है, उनको उन्नीस सौ पचासी या उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये दलाई लामा का जो टॉपिक है हम आपको अच्छी तरह से समझा पाए होंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।